हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज गणेश चतुर्थी के उपलक्ष्य में आप सभी को हार्दिक बधाइयाँ। आज जो मैं बनाने जा रही हूँ Tilkut, ये एक traditional recipe है जो पुराने समय से तिलकुट बनाया जाता है। पहले इसे हिमाम दस्ते में कूट के बनाया जाता था, पर अब समय के साथ साथ मैंने आज इसे मिक्सी में बनाया है। और आप देखें, ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही आसानी से बन जाती है। आइए देखिए कैसे बनती है। इसे प्रसाद के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए मैंने 250 ग्राम गुड़ लिया है और 300 ग्राम तिल लिया है और मैंने चार पाँच चम्मच काजू लिए हैं। सबसे पहले मैंने गुड़ को कूट कर मिक्सर में डाल दिया है। इसके साथ ही मैंने इसके अंदर तिल को भी डाला है। तिल डालकर मैं इसे मिक्सर पे पीसूँगी और इसको लगातार नहीं चलाना है, रुक रुक कर ही पीसना है। ये देखिए हमारा पीस गए हैं। ये ना ज़्यादा बारीक है, ना ज़्यादा मोटा है, ये बिल्कुल आपस में दोनों मिल गए हैं। अब इसके अंदर हम काजू डाल देंगे। आप चाहें तो इसके अंदर कोई भी मेवे डालकर बना सकते हैं। ये बिल्कुल ही सिंपल रेसिपी है और झटपट बनाई जाती है। इसको ड्राई फ्रूट डालकर मिक्स मिक्स करते हैं लोग बाग और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाकर प्रसाद के रूप में चढ़ाते हैं। ये देखिए बिल्कुल तैयार है मेरा ये। ये एक पारंपरिक रेसिपी है।